ये कच्छे घर बजबजाती और टूटी नालिया और ये टेड़ी मेड़ी सडके ये बताने के लिए काफी है कि कौश्वामभी जिले के मंजनपुर ब्लॉक के निवारी गाउं के निवर्तमान प्रधान ने इन पांच सालों में विकास का एक भी काम नहीं कराया हमारी टीम गाउं की एक एक गली में गई और हमने दिखा कि यहां की नालिया तो इसकदर बनी है कि लोग चलते चलते गिर जाते हैं खुद ही सुनिये गाउंवालों का दर्थ परधान चाहिए पढ़े लिखे बिकास होई बढ़िया यहां बिकास कोई नहीं है अब भी जराने परधान रही और परधानी करता दूसरा को पढ़े लिखे को अच्छ नहीं जनन कर यहां एक देन हुए सब्यां कहाने वाले हाए वैड़ बिकास नहीं होगा जो इस टेम भणन ओन द tad फ़िले पंचड़ जो परधान जीते थे वर जब्र परधान भी ज्रानी कोई दूसरा कर रह था नहीं कोई काम नहीं किया है छिव अपना विकास किया है जनता का विकास नहीं किया है नको करिवा दू Hm उन्हों के निवर्तमान प्रधान एक महिला है लेकिन उन्होंने अपनी जिम्मधारी किसी और को दे रखी है क्योंकि वो अनपढ़ है और तो और वो भी अपनी जिम्मधारी को नहीं समझते जिससे गाउवालों को तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता है उन्होंने बताया कि नवारी गाउं में पात्रों को एक भी आवास नहीं मिला और जो आपात्र थे उन्हें दो दो घर मिल गए सुनिए विकास होएं देख लीजे ना विकास क्या हुआ है नाली है नाली बनी है पुरी तरह कंप्लीट नहीं होई है आधा धूरा काम हुआ है दिक्कत सर अगर हम आगे से पकड़े नाली में चला जाए और हम भी चुटा जाए और ये ठेला भी तूट जाए बहुत से सारे लोग इसमें चुटा गए उसका हाथ में पैर में सर में लग गया हमारे सहयोगी ने गाउं के तमाम लोगों से बात की और उनके दर्द और परिशानियों को समझा आपको बताते कि गाउं के लोग ये बदहाली की जिजी कर तंग आ गए हैं और गाउं में अब कुछ बदलाव चाहते हैं गाउं में ना तो सडके हैं ना नालियां ना आवास और पीने का पानी तक की व्यवस्ता नहीं है लगातार सरकार गाउं के विकासकारियों के लेकर के पैसे दे रहे हैं लेकिन गाउं में विकासकार हुआ या ग्राम परधान ने अपना खुद का विकास किया है आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर जो नाली है खरिंजा है कि पत्थर लगाए गए हैं आने जाने लोग जो रागीर हैं वो किसी तरीके से बच बचा के निकलते हैं यहां पर जो पत्थर लगे हैं नाली को पर वो भी तूट पूड़ गए हैं जिससे यहां पर बाइक भी कादे से निकलने की जगा नहीं है और लोग किसी तरह से बच बचा के यहां पर निकलते हैं यहां पर एक लूट की गई है गिराम परधान और ग्राम विकास अधिजार वैसे एक बात तो साफ है कि जब किसी के हाथ में पैसा आ जाता है